तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का आपके प्यारे से YouTube channel SKM study के इस लेटेस्ट वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। और यहाँ पे क्लास 12th के बच्चों के लिए सामान्य हिंदी का पेपर, ठीक है, लेकर हाजिर हुए हैं। जो बच्चे आप जानते हैं कि हम ये जो हमारा ये जो पेपर है ये गेस पेपर है और ये SKM study पे अपलोड होने वाला है, ठीक है ना। 11 बजे दिन में ये अपलोड हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक बने रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपके लिए 2023 का गेस पेपर लेकर हाजिर हुए हैं, ठीक है ना। गेस पेपर लेकर हाजिर हुए हैं और इस गेस पेपर में 40% क्वेश्चन निश्चित रूप से फंसने वाला है। ये 40% क्वेश्चन 100% गारंटी वाले क्वेश्चन है दोस्तों। कितना? 100% गारंटी वाले क्वेश्चन है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, पूरा वीडियो देखना, क्योंकि ये अगर देख लिए ना तो आपका 40% पक्का हो जाएगा। साथ ही साथ इसमें हम वो सारी चीज़ बताएंगे जो आप कमी करते हैं लिखने में, ठीक है ना। और गद्यांश का हम लिखने का तरीका बताएंगे, ट्रिक बताएंगे। अगर आपको गद्यांश नहीं आ रहा है, अगर उस ट्रिक से सॉल्व करोगे तो आपको 10 नंबर में से 8 नंबर मिल ही जाएगा, ठीक है। तो चलिए, जब एग्जाम में बैठोगे दोस्तों तो इस तरीके से आपको बोर्ड कॉपी मिलेगी और इस बोर्ड कॉपी में और ये बोर्ड कॉपी के साथ साथ इस तरीके से आपको पेपर मिलेगा और इसी पेपर्स का सोल्यूशन आपको इस कॉपी में देना है, ठीक है ना। आपके लिए बहुत मेहनत हो रहा है। ये कॉपी, इस पेपर्स का सोल्यूशन आपको 4 घंटे 3 घंटे में सॉल्व करना है, लेकिन मैंने जो किया है वो अच्छे अक्षरों में किया है, वो लगभग 4 घंटे लग गया है, ठीक है ना। चलिए हम इसको सबसे पहले फ्रंट पेज आपको भरना सिखा रहे हैं दोस्तों। क्या सिखा रहे हैं? फ्रंट पेज भरना सिखा रहे हैं, ठीक ना। तो ये फ्रंट पेज कैसे भरेंगे एक डेमो के रूप में यहाँ पे ले लेते हैं। जब आप एग्जाम में बैठोगे तो आपको 10 अंक का रोल नंबर मिलेगा और ये 10 अंक का रोल नंबर आपको यहाँ पे भरना पड़ेगा, ठीक है ना। तो देखो मैंने 10 अंक का रोल नंबर भर दिया, साथ ही साथ ये 10 अंक का रोल नंबर 2 3 2 5 2 3 5 शब्दों में कैसे लिखोगे? 2 3 5 5 2 5 2 3 5 4 5 0 शब्दों में लिखोगे। उसके बाद यहाँ पे है विषय। विषय के सामने जिस विषय की आप परीक्षा दोगे उस विषय का नाम यहाँ पे लिख दोगे। साथ ही साथ जो प्रश्न पत्र होगा, आप जानते हैं हर सब्जेक्ट में एक ही पेपर होता है दोस्तों, तो यहाँ पे केवल प्रश्न पत्र लिखेंगे। फिर आगे आता है प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक। तो यहाँ पे संकेतांक, ये जो पेपर में हर पेपर में एक संकेतांक होता है दाहिने साइड में ऊपर की ओर, तो ये वाला संकेतांक इस बॉक्स के अंदर भर देना है, ठीक है ना।
उसके बाद आपका यहाँ पे लिखा है परीक्षा तिथि एवं पाली, तो परीक्षा जिस तिथि को जो सब्जेक्ट का एग्जाम देना वो यहाँ पे डाल देना, साथ ही साथ यहाँ पे पाली लिख देना, ठीक है ना। किस पाली में कौन, आप जानते हैं आपका जो पेपर होता है द्वितीय पाली में होता है, तो यहाँ पे द्वितीय पाली लिखना, ठीक। रही बात केंद्र की बात, तो जिस केंद्र में आप परीक्षा दे रहे हो उस केंद्र का नाम यहाँ पे लिख देना है। इतना काम फ्रंट पेज में करना है दोस्तों। और फ्रंट पेज भरते समय थोड़ा सा भी अगर गलती किए तो आपकी जो कॉपी है पेंडिंग लिस्ट में डाल दी जाएगी और आपकी कॉपी नहीं जांची जाएगी। इसलिए थोड़ी सी गलती आपके लिए बहुत बड़ी भुगतनी पड़ सकती है। आपका रिजल्ट है वो वेटिंग लिस्ट में डाल दिया जाएगा, आप रोगे, आप पछताओगे, इसलिए आप इसको बिल्कुल भी कतई गलती नहीं करनी। अब देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे करना क्या है आपको जरा ध्यान समझना। यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे ना अब आपको ये तो रहा फ्रंट पेज भरने का तरीका, ठीक। उसके बाद इस तरीके से इसको हम हटाते हैं और इसको पलटेंगे। अब यहाँ पे शुरू में ना आप यहाँ पे भी रोल नंबर भर देना, ठीक है ना। यहाँ पे आपको रोल नंबर ज़रूर भरना है दोस्तों। तो यहाँ पे रोल नंबर भरने के बाद उसके बाद इस तरीके से आपके जो पेपर लेंगे ऐसे, उसमें खंड लिखा होगा, खंड, खंड क, तो यहाँ पे देखो खंड क डालना है। उसके बाद पहले क्वेश्चन में, यानी पहले पेपर में पहले क्वेश्चन में आपके 1 2 3 4 5, 5 प्रश्न होते हैं पहले में, तो पांचों को एक ही पेज में लिखना है, वो भी फ्रंट पेज पे यहाँ पे लिखना है, ठीक है ना। यही वाला यहीं पे लिखना है। प्रश्नोत्तर 1 का क ख, क एक लाइन गैप, ख एक लाइन गैप, ग, इस तरह लाइन गैप करके लिखोगे अच्छा लगेगा। दूसरी चीज क का जो भी सही होगा यहाँ लिख देना, ख का जो सही होगा यहाँ लिख देना, ग का जो सही होगा यहाँ लिख देना, घ का जो सही होगा यहाँ लिख देना, अंगा का जो सही होगा यहाँ लिख देना। चलिए अब इसे समझ लेते हैं। ये तो लिखने का तरीका बता दिए, अब हम इन प्रश्नों को समझ लेते हैं कि ये प्रश्न है क्या। पहला प्रश्न है दोस्तों, शिक्षा का उद्देश्य निबंध के लेखक हैं। तो याद रखना दोस्तों, शिक्षा का उपदेश निबंध के लेखक हैं डॉक्टर संपूर्णानंद हैं। कौन है दोस्तों? संपूर्णानंद कहो, इनका पूरा नाम डॉक्टर संपूर्णानंद है, ठीक। उसके बाद देखिए अगली क्वेश्चन है, देखो इस प्रश्न का उत्तर यहाँ पे लिखा है ना, क का दूसरा सही है, ठीक। ऐसे एग्जाम में आपको लिखना है। उसके बाद देखिए लल्लू लाल की रचना, लल्लू लाल की रचना किसने की थी दोस्तों? लल्लू लाल की रचना प्रेम सागर ने की थी, याद रखना। लल्लू लाल की रचना प्रेम सागर ने की थी। पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करना प्यारे बच्चों, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको पूरा का पूरा सोल्यूशन कराने वाले हैं। साथ ही साथ आपको जो हम कोर्स लॉन्च किए हैं ब्रह्मास्त्र बैच, जिन बच्चों को हमारे ब्रह्मास्त्र बैच को ज्वाइन करना है वो 7992087382 पर संपर्क करें। आप हर पेपर के पहले इस जो ब्रह्मास्त्र कोर्स देंगे उस कोर्स को पढ़ के जाना। और मात्र ये कोर्स 499 का कोर्स समय कम होने के कारण 50 रुपये में कर गया है।
कर दिया गया है। 50 रुपए का गेम खेल लो, उसके बाद आपको ये पढ़ पढ़ के चले जाना, एग्जाम में धुआं धुआं करके आओगे दोस्तों, पेपर फाड़ के आओगे, ठीक है। तो जिन बच्चों को लेना है वो 7992087382 पर संपर्क करें। अब देखिए जरा ध्यान दीजिए, पर्दा कहानी के लेखक हैं। पर्दा कहानी के लेखक कौन है दोस्तों? यशपाल जी हैं। कौन है? यशपाल जी हैं। अगला है आवारा मसीहा के रचनाकार हैं। आवारा मसीहा के रचनाकार कौन है दोस्तों? विष्णु प्रभाकर हैं। कौन है? विष्णु प्रभाकर जी हैं। अगला है बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक हैं। तो याद रखना दोस्तों, बाणभट्ट के आत्मकथा के लेखक जो है हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी। अगला है कामायनी किस युग की रचना है दोस्तों? तो याद रखना छायावादी युग की रचना है। किसकी है? छायावादी युग की रचना कामायनी है। अगला निम्नलिखित कवियों में कौन प्रगतिवादी युग का है? तो याद रखना अग्रदास जो है दोस्तों प्रगतिवादी युग का है। कौन है? अग्रदास प्रगतिवादी युग का है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो पहले का अंगा तक यहाँ पे मैंने कर दिया। अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन में, दूसरे नंबर में दूसरा प्रश्न भी यहाँ पे लिखा है, किस तरीके से उत्तर लिखना है वो आप समझ लीजिए। प्रश्न उत्तर 2 का क ख ग घ अंगा, ठीक है ना। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, याद करके जाना दोस्तों जो प्रश्न बता रहे हैं। हम यहाँ पे दूसरे में थे, दूसरे में तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष कितना है दोस्तों? तो तार सप्तक का जो प्रकाशन वर्ष है वो है 1943 ईस्वी। कितना है? 1943। अगला है द्विवेदी युग की रचना नहीं है, तो द्विवेदी युग की रचना कामायनी जो है द्विवेदी युग की रचना नहीं है दोस्तों, ठीक। कामायनी जो है द्विवेदी युग की रचना नहीं है, ठीक। फिर अगला निम्नलिखित में कौन सी कृति महाकाव्य नहीं है? तो याद रखना दोस्तों मामा जो है महाकाव्य नहीं है। कौन? मामा महाकाव्य नहीं है, ठीक। फिर अगला है, तो दूसरे का फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, उसके बाद अब गद्यांश में आ जाते हैं। गद्यांश में निम्नलिखित दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। धरती की माता की कोख में जो अमूल्य निधियां भरी हैं, जिनके कारण वह वसुंधरा कहलाती है, उसे कौन परिचित न होना चाहेगा। लाखों करोड़ों वर्षों से अनेक प्रकार की धातुओं को पृथ्वी के गर्भ में पोषण मिला है। दिन रात बहने वाली नदियों ने पहाड़ों को पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी की देह को सजाया है। हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए इन सब की जांच पड़ताल अवश्य करनी चाहिए। तो इसमें पहला उत्तर जरा उपर्युक्त ये जो गद्यांश है, इस गद्यांश का संदर्भ क्या है? तो देखो इस गद्यांश का संदर्भ है प्रस्तुत गद्यावरण हमारी पाठ्य पुस्तक के गद्य भाग में संकलित एवं भारतीय संस्कृति के अध्येता डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल द्वारा लिखित राष्ट्र का स्वरूप से अवतरित है, ठीक है ना। किससे? राष्ट्र का स्वरूप। अब देखिए जरा अब दूसरा, धरती वसुंधरा क्यों कहलाती है दोस्तों? तो याद रखना, यहाँ देखो धरती वसुंधरा क्यों कहलाती है, तो पृथ्वी की वसुंधरा, ध्यान देना, धरती वसुंधरा क्यों कहलाती है, गद्यांश में कैसे खोजोगे? तो यहाँ पे गद्यांश में देखो धरती वसुंधरा क्यों कहलाती है, गद्यांश पढ़ो। अब धरती माता की कोख में जो अमूल्य निधियां भरी हैं, जिनके कारण वह वसुंधरा कहलाती हैं। तो आपका दूसरे का आंसर यहाँ से यहाँ तक लिख देना है। याद रखना, हर क्वेश्चन का आंसर आपके इसी गद्यांश में है। आप क्वेश्चन पढ़ने से पहले दो बार गद्यांश पढ़ लेना, उसके कहानी को समझ लेना, उसके बाद क्वेश्चन पढ़ना, तो आपका सारा उत्तर धड़ाधड़ आ जाएगा। ठीक, तो इस दूसरे का आंसर आपका कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक है, जो कि हम देखो यहाँ लिखे हैं। पृथ्वी को वसुंधरा इसलिए कहा जाता है क्योंकि पृथ्वी में विभिन्न प्रकार की मूल्यवान निधियाँ भरी हैं। फिर दूसरा तीसरा नंबर है, जरा ध्यान समझना प्यारे बच्चों, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। रेखांकित अंश की व्याख्या में क्या करना है, देखो रेखांकित पहले कहाँ से कहाँ तक है। देखो रेखांकित जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक है, तो आप चाहे ये पूरा उतार दो तीसरे में, ठीक है, या फिर यही उतारो थोड़ा अपने से बना के, जैसे देखो यही भी उतार दोगे ना तब भी कोई दिक्कत नहीं, आपको इस तीसरे प्रश्न का 2 नंबर मिल ही जाएगा। तो यहाँ विद्वान ने कहा कि धरती माता की कोख में जो अमूल्य रत्न भरे हैं, इन्हीं रत्नों के कारण पृथ्वी का एक नाम वसुंधरा भी है, से हमारा प्रगाढ़ परिचित होना चाहिए। अब चौथा नंबर प्रश्न देखते हैं दोस्तों। चौथा नंबर जो प्रश्न है जरा समझिए, पृथ्वी की देह को किसने सजाया? तो पृथ्वी की देह को दोस्तों जरा ध्यान देना, हमारी भावी आर्थिक दृष्टि के से यह जांच पड़ताल आवश्यक है कि पृथ्वी की गर्भ में स्थित बहुमूल्य रत्न, धातुएं, खनिज पदार्थ, अन्य फल, जल और इस प्रकार की अनेक अमूल्य वस्तुएं जिन्हें धरती छिपाए रखती हैं, ठीक है ना। उसके लिए यहाँ पे दिन रात बहने वाली नदियों ने पहाड़ों को पीस पीस कर अनेक प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी के देह को सजाया है। पृथ्वी के देह को किसने सजाया है? तो यहाँ पे देखो ये लिखा हुआ है, ठीक। उसके बाद दोस्तों जरा ध्यान देना, उसके बाद भावी आर्थिक अभ्युदय हेतु हमें क्या करना चाहिए? तो हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय की दृष्टि से यह जांच पड़ताल आवश्यक है कि पृथ्वी की गर्भ में स्थित बहुमूल्य रत्न, धातुएं, खनिज पदार्थ, अन्य फल, जल और इसी प्रकार की अनेक अनमोल वस्तुएं जिसमें धरती छिपाए रहती है, ठीक। तो फटाफट आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे।
अब देखिए पद्यांश में आ जाते हैं, ये हमारा गद्यांश यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब हम पद्यांश की बात कर लेते हैं प्यारे बच्चों। ठीक, तो पद्यांश में भी दो दिए होते हैं, एक करना होता है, चाहे अथवा के ऊपर वाला कर लो या फिर अथवा के नीचे वाला कर लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। ठीक, तो यहाँ पे जरा ध्यान देना, यहाँ पर दोस्तों इसको ना करके हम अथवा के नीचे वाला कर रहे हैं। लज्जाशील पथिक महिला जो कहें दृष्टि से आए, होने देना विकृत वसना तो न तू सुंदरी को। ठीक, जो थोड़ी सी श्रमिक वह गोद ले श्रांति खोना, होठों की और कमल मुख की प्लांता मिटाना। कोई क्लांता कृषक ललना खेत में जो दिखावे, धीरे धीरे परत उसकी क्लांतियों को मिटाना। जाता कोई जलद यदि हो व्योम तो उसे ला छाया द्वारा सुखित करना तप्त भूतांगना को। तो यहाँ पर दोस्तों इसमें कह रहा है उपर्युक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए। अब यहाँ पे पद्यांश का संदर्भ क्या है? प्रस्तुत पद्यांश महाकवि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध द्वारा रचित प्रिय प्रवास से हमारी पाठ्य पुस्तक के पद्य भाग में संकलित पौनदूतिका शीर्षक काव्यांश से उत्कृत है। अब दूसरा नंबर क्या है? रेखांकित अंश की व्याख्या। तो रेखांकित यहाँ से यहाँ तक है, इसकी व्याख्या में क्या लिखोगे? वह थोड़ी सी भी थकी दिखाई दे तो उसे गोद में लेकर अर्थात उसके चारों ओर घेर कर उसकी थकान मिटा देना, जिससे कि उससे सूखे होंठ और मुरझाया हुआ कमल सदृश मुख प्रफुल्लित हो उठे। ठीक, ये दूसरा नंबर है। तीसरा नंबर क्या है दोस्तों? राधा लज्जाशील पथिक महिला के विषय में क्या कहना चाहती है? तो ध्यान देना दोस्तों, यदि तुम्हें मार्ग में कोई लजवंती से दिखाई पड़े तो इतने वेग से न बहना कि उसके वस्त्र उड़कर अस्त व्यस्त हो जाएं और उसका शरीर उखड़ जाए। ये तीसरा नंबर है। फिर चौथा नंबर है होठों की और कमल मुख में अलंकार बताइए। तो होठों में रूपक अलंकार है और कमल मुख में उपमा अलंकार है। ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। जलद और कृषक ललना का अर्थ बताइए। तो जलद माने बादल, ललना माने भूमिपुत्र होता है। क्या होता है दोस्तों? भूमिपुत्र। अब देखिए पांचवा नंबर, निम्नलिखित में किसी एक लेखक का साहित्य परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचनाओं का उल्लेख कीजिए, शब्द सीमा अधिकतम। देखो तीन हैं, इसमें से आप APJ Abdul Kalam पढ़ के जाना और वासुदेव शरण अग्रवाल पढ़ के जाना। दो पढ़ लेना दोस्तों, निश्चित रूप से फंसेगा। ये 100% गारंटी वाले प्रश्न हैं, 100% गारंटी वाले प्रश्न हैं। APJ Abdul Kalam, Vasudev Sharan Agarwal, दो पढ़ के चले जाना, ठीक है ना। तो आज हम ये वासुदेव शरण अग्रवाल का जीवन परिचय यहाँ पे बताएंगे आपको। तो प्यारे बच्चों देखिए, डॉक्टर अग्रवाल का जन्म सन 1904 ईस्वी में मेरठ जनपद के खेड़ा ग्राम में हुआ था। इनके माता पिता लखनऊ में रहते थे, अतः इनका बचपन लखनऊ में व्यतीत हुआ और यही इनकी प्रारंभिक शिक्षा भी हुई। इन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय से MA तथा लखनऊ विश्वविद्यालय से पाणिनिकालीन नामक शीर्ष प्रबंध पर डीलिट की उपाधि प्राप्त की। साहित्य में इनका योगदान क्या रहा दोस्तों?
तो डॉक्टर अग्रवाल भारतीय संस्कृत पुरातत्व और प्राचीन इतिहास के प्रकांड पंडित एवं अन्वेषक थे। इनके मन में भारतीय संस्कृत को वैज्ञानिक अनुसंधान की दृष्टि से प्रकाश में लाने की उत्कृष्ट इच्छा थी। अतः इन्होंने उत्कृष्ट कोष्ठ के अनुसंधानात्मक विषयों की रचना की है। फटाफट आप इतने का स्क्रीनशॉट ले लें, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहे हैं दोस्तों, गेस पेपर है ये, ठीक है। अब कृतियाँ क्या हैं? डॉक्टर वासुदेव अग्रवाल ने निबंध, शोध एवं संपादन के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य किए। इनकी प्रमुख रचनाओं का विवरण निम्नलिखित है। इन्होंने निबंध ये किया है और जो शोध प्रबंध किया था वो पाणिकालीन भारतवर्ष, आलोचना ग्रंथ ये बनाए थे, संपादन ये है, साहित्य में स्थान ये है। ठीक, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लें क्योंकि सारा पढ़ने का समय आपके पास नहीं है, हमारे पास नहीं है। हम आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिखा दें, दो एग्जाम में आएगा, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके पढ़ लेना। ठीक, अब आ जाते हैं कवियों के जीवन परिचय में। कवियों के जीवन परिचय में की बात करें, निम्नलिखित में से किसी एक कवि का साहित्य परिचय देते हुए उनकी प्रमुख कृतियों का उल्लेख प्रकाश डालिए। यहाँ पे रामधारी सिंह दिनकर, मैथिली शरणगुप्त, सुमित्रानंदन पर रामधारी सिंह दिनकर। तो यहाँ पे दोस्तों आप सुमित्रानंदन पढ़ के पंत को पढ़ के जाना और रामधारी सिंह दिनकर को पढ़ के चले जाना। गारंटेड क्वेश्चन है, ये जाएगा, 100% गारंटी वाले क्वेश्चन बता रहे हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में हम जो है मैथिली शरण के बारे में बताएंगे। यहाँ देखिए फटाफट मैथिली शरण का ये पूरा जीवन परिचय का स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब देखिए, अब यहाँ पे रचनाएं क्या क्या हैं, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे पूरा। ठीक, देखो हम पूरा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ बता दे रहे हैं जो एग्जाम में कन्फर्मली आने की संभावनाएं हैं, एकदम कन्फर्म है। जो मैंने 40% बताया वो ठीक। अब यहाँ देखिए अगला है 6 नंबर, बहादुर अथवा पंचलाइट कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए। तो आप केवल पंचलाइट पढ़ के चले जाना दोस्तों। क्या पढ़ के चले जाओगे? पंचलाइट, गारंटी वाला क्वेश्चन है ये, पंचलाइट पढ़ के चले जाना, आ जाएगा। लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको क्लास 12th के बहादुर कहानी का सारांश बताएंगे। कौन बताएंगे? बहादुर कहानी का सारांश दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए पूरा बहादुर कहानी का सारांश ये है। ओके, बहादुर कहानी का सारांश पूरा लिखा गया, फटाफट आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हो। उसके बाद की बात करें तो यहाँ पे यहाँ तक है बहादुर कहानी का सारांश। फिर आपको हम खंड काव्य ध्यान देना, स्वपठित खंड काव्य के आधार पर किसी एक खंड के एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, अधिकतम शब्द 80 वर्ड होना चाहिए। यहाँ पे 1 2 3 4 5 6, ठीक, 6 प्रश्न हैं। श्रवण कुमार खंड काव्य के नायक चरित्र चित्रण, ठीक। और यहाँ पे आपका हर जिले का अलग अलग होता है, तो हमारा जिला प्रयागराज है, इसलिए हम आलोक वृत्त पर लिखने वाले हैं खंड काव्य। किस पर दोस्तों? आलोक वृत्त के आधार पर गांधी जी के चरित्र चित्रण, प्रमुख विशेषताएं।
ठीक, तो यहाँ पे देखो पूरा लिखा हुआ है, फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले लें। जो जिनका आलोक वृत्त से खंड काव्य आता है वो इस वीडियो को इसको जरूर स्क्रीनशॉट लें, और सबका अलग अलग आता है तो अपने हिसाब से आप काम करना। ठीक, बाकी इधर का ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बता रहे हैं, इसे पढ़ कर जरूर जाना। अब देखो यहाँ पे एकदम वेरी इंपॉर्टेंट सुपर इंपॉर्टेंट चीज। ठीक, 8वां नंबर देखिए, ये 8 नहीं, ये है 12 नंबर क्वेश्चन। ठीक, हालांकि पूरा पेपर सॉल्व किए हैं, लेकिन जो है जो इंपॉर्टेंट है ना, कोई दाग ना लगे, जो बता दी वो गारंटी के साथ आए, वही चीज़ हम बताने जा रहे हैं। देखो यहाँ पे वीर रस तो ह्रास रस का स्थायी भाव के साथ उदाहरण तो परिभाषा लिखिए। तो आपको केवल ना केवल ह्रास रस पढ़कर चले जाना दोस्तों, ये गारंटी वाला क्वेश्चन, ह्रास रस पढ़ के चले जाना। ठीक, ये ह्रास रस का फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद यहाँ पे ह्रास रस का स्पष्टीकरण भी है, ओके, इसका भी स्क्रीनशॉट ले, यहाँ देखो लिखा हुआ है। फिर देखिए अब अलंकार की बात करें तो श्लेष अथवा उत्प्रेक्षा, केवल आप उत्प्रेक्षा अलंकार पढ़ के जाना, रस में ह्रास रस पढ़ के जाना, और इधर जो छंद हैं वो सोरठा पढ़ के चले जाना, सोरठा या दोहा दोनों में से कोई एक पढ़ के चले जाना। ये गारंटी वाले क्वेश्चन है, आने वाले हैं दोस्तों, अथवा में करके दिया है बट ये पढ़ के जाना, ये आने वाले हैं 2023 के एग्जाम में। ठीक, तो यहाँ पे उत्प्रेक्षा अलंकार का पूरा स्थायी भाव सहित स्पष्टीकरण दिया है। ठीक, और ये दोहा, इधर दोहा बहुत इंपॉर्टेंट है, दोहा मशहूर है, जानते हैं रामायण में दोहा बहुत बड़ी भूमिका है। तो यहाँ पे उसके बाद अब देखिए 13वां नंबर प्रश्न बहुत ही प्रचलित प्रश्न है। बैंक में खाता खोलने के लिए बैंक प्रबंधक आवेदन या प्रार्थना पत्र लिखिए, ये जरूर आएगा दोस्तों, याद रखना, पढ़ के जाना। खाता खोलने के लिए ये लेटर है, इसे जब भी हम पत्र लिखते हैं कोई भी चीज़ कराने के लिए, तो बैंक में खाता खुलाने के लिए बैंक प्रबंधक को लिखना है। फटाफट आप देखो कैसे लिखा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इस तरीके से लिखना और आपको एग्जाम में पूरा का पूरा नंबर मिलने वाला है। अब देखिए लास्ट में निबंध, निबंध आपको 3 पेज से कम नहीं लिखना, याद रखना। कितना पेज दोस्तों? 3 पेज। ठीक, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक पर भाषा शैली में निबंध लिखिए। आप ध्यान दीजिए, जनसंख्या पर, जनसंख्या नियंत्रण पर आएगा, ठीक, वृक्षारोपण पर आएगा, और आतंकवाद पर जरूर पढ़ के जाना। आतंकवाद, वृक्षारोपण और जनसंख्या पर, बेरोजगारी पर, इसके थोड़ा शब्द कॉन्सेप्ट बनाए रखना, ठीक, और जाके छाप देना। 3 पेज से ज़्यादा लिखना, जितना ही ज़्यादा लिखो, क्योंकि 9 नंबर का है, अगर 3 पेज से कम लिखोगे तो आपको 7 ही नंबर मिलेगा, 5 ही नंबर हो सकता है। तो 14 का यहाँ पे तीसरा नंबर वृक्षारोपण का क्या महत्व है पूरा पूरा लिखे हुए हैं। ठीक, इसे पढ़ के जरूर जाना, ये 2023 के एग्जाम में आएगा ही आएगा दोस्तों। आतंकवाद की समस्या, जनसंख्या, वृक्षारोपण, 3 मैंने बोला है, कॉन्सेप्ट बना के जाना दोस्तों। इस तरीके से ये पूरे पेपर्स का सोल्यूशन यहाँ पर किया गया। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।